हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है डॉक्टर लोकेश और इस फीडिये में हम सिम्वेस्टटीन दुआ के बारे में डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि इस दुआ का उपयोग किन कंडिशन भी किया जाता है और इस दुआ के क्या का साइड फेक्ट हो सकते हैं और यह भी जानेंगे अगर आप इस दवा को उप्योग करते हैं तो आपको क्या का साथ दाने रखनी चाहिए और किन दवाओं के साथ इस दवा का उप्योग नहीं करना चाहिए यह HMG Co-E Reductase Inimited Drug Class की दवा है जिसको Stetine के नाम से भी जाना जाता है हमारी बोड़ी को क्लेश्टल को प्रोडूस करने के लिए एक एंजाइम की जरुत पड़ती है जिसको HMG Co-E Reductase कहते हैं सिम्वेस्टाटीन दवा इस एंजाइम को ब्लोक कर देती हैं जिसकी जासे हमारी बोडी कुलेस्टोल को नहीं बना पाती है हमारे सरीर के आर्ट्रीज में कुलेस्टोल जमा हो जाने के कार्ण हर्ट, ब्रेन और सरीर के अन्य हंगों तक ब्लेड और उक्सिजन स्प्लाई कम हो जाती है जिसकी जैसे हर्ट एटेक, स्ट्रोक और एंजाइन होने का जोखिम अधिक हो जाता है स्विभेस्टटballs दवा आर्ट्रीज में कुलेस्टोल के से रोकती है और जो कुलेस्टोल अलड़ी जमा हो चुका हूँते हैं उसे ब्लेड को रही हिव्जार करने में मुदद करती है जिसकी जैसे आर्ट्रीज में ब्लेड फ्रोव इंप्रोव होता है और यर्टटेक, स् से बचना चाहिए, सिमवेस्टाटिन दवा 5MG, 10MG, 20MG, 40MG, 80MG की स्टेंथ में अवेलेबल है और यह है टैवलेट की फोरम में अवेलेबल है अब हम डिसकस करेंगे अगर आप सिमवेस्टाटिन दवा का उप्यो करती है तो आपको क्या कैसा दानिया रखनी चाहिए, सिम सिमवेस्टाटिन की साथ अलकुल का सेवन करने से सीरियस लिवर प्रोलम हो सकती है इसलिए इस दवा के साथ अलकुल का सेवन नहीं करना चाहिए, सिमवेस्टाटिन की जैसे बलड सुगर लेवल ज़्यादा हो सकता है और यह है डाइवटीज से पिडित लोगों के लिए muscle pain, muscle weakness, memory issues होने का risk अधिक होता है इसलिए ज़्यादा उमर के लोगों में side effects को बहुत ही सावधानी से monitor किया जाना चाहिए और कोई भी ऐसा माने या unexpected symptoms होने पर अपने डोक्टरों से तुरंत प्रामर्स लेना चाहिए semester 10 दवा को उन लोगों को नहीं लेना चाहिए जिनको कोई acute liver disease हो मतलब कि जिन लोगों को present situation में कोई liver की बेमारी active हो और जिन लोगों को इस दवा से allergy हैं उन लोगों को इस दवा को नहीं लेना चाहिए और जो मेलाइस तन पान करा रही हैं उन्हें भी इस दवा का 7 नहीं करना चाहिए अब हम discuss करेंगे कि semester 10 दवा के विजए से क्या का side effects हो सकते हैं semester 10 के समयन side effects में nausea vomiting हो सकती है constipation वे थकान हो सकती है बदाजमी, dust वे muscle weakness हो सकती है वे muscle में pain भी हो सकता है सोने में दिक्कत हो सकती है मतलब नीन ने आने के समस्या हो सकती है semester 10 के serious side effects में liver damage हो सकता है लेकिन यह बहुत ही rare है अगर आपको liver damage के symptoms होते हैं जैसे तउचा का पीला पढ़ना, आखों में पीला पन होना, भूख कम लगना आदी election होते हैं आपको तुरंद थी अपने डॉक्टर से प्रामर्स लेना चाहिए रेवड़ोमालिसिस में muscle बुरी तरह डेमेज हो जाती है जो कि एक life threatening condition है रेवड़ोमालिसिस में muscle में severe pain होता है और जिसके वज़ा से liver और kidney भी डेमेज हो सकते हैं इस टाइब के reaction होना बहुत ही rare है जैदा डोज या कुछ ऐसी दौओं के साथ लेने पर जो सिमयस्टर्टिन के साथ interact कर सकते हैं ऐसी reaction हो सकते हैं अगर आपको muscle में बहुत तेज दर्द होता है तो आपको तुरन तेबने डोक्टर से promise लेना चाहिए अब हम सिमयस्टर्टिन के interactions के बारे में डिसकस करेंगे कुछ दौओं को सिमयस्टर्टिन के साथ लेने पर दौओं के परवब अशिलता कम या अधिक हो सकती है या serious satisfaction होने का जोखिम अधिक हो जाता है अगर आप सिमयस्टर्टिन के साथ निमन दौओं को लेते हैं तो आपको इसके बारे में अपने डोक्टर को सुधित कर देना चाहिए और डोक्टर की इसला के बिना इन दौओं के साथ सिमयस्टर्टिन को नहीं लेना चाहिए जैसे खुन को पतला करने के दवाएं जैसे वोरफरीन, मैक्रोलाइड एंटिवाटिक जैसे एरिथ्रोमाइसीन, क्लेरिथ्रोमाइसीन, एजित्रोमाइसीन, वे एंटिफंगल दवाएं जैसे इट्राकोनाजोल, केटाकोनाजोल, फ्लुकोनाजोल, आदी दवायां सिमयस्टर्टिन के साथ इंट्रक्ट कर सकती हैं पैरण और लेक्टर्ण जो कि एक डारूटिक दौआ है इमनोस्प्रस्टी दौइए जैसे साइक्लस्प्रोई, कोल्चिसीन जो कि कोल्चिसीन गौट के सिम्टम्स को प्रिवेंट और ट्रीट करने के लिए दी जाती है अन्ने क्लस्ट्रोई कम करने के दवायां भी सिमयस्टर्टिन के साथ इंट्रक्ट कर सकते हैं अगर आप इन मेंसे कोई भी दौआ लेते हैं तो आपको अपने डौक्टर को इसके बारे में बताना चाहिए हर्ट कंडिशन में उप्योग की जाने वाली दौए हैं जैसे डाइजोक्सिन, डिल्टाइजम, ब्रपामिल, आदी इनना दौआओं के साथ भी सिम्वेस्टरटिन के इंट्रक्शन पोसिबल हैं अगर आप कोई भी दौआ लेते हैं तो आपको इसके बारे में अपने इसको इंडौक्टर को सुचित कर देना चाहिए वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आये तो प्लीज लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आपको क्यूशन आता आप कमेट करके पूच सकते हैं